प्रिय छात्र, EDUCATION POINT BHG में आपका स्वागत है। हम लोग कक्षा 10 के मैथ का 7.1 का दूसरा प्रश्न सॉल्व करने जा रहे हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हम एक का तीनों सवाल सॉल्व कर चुके हैं, तो इसमें हम दो नंबर का प्रश्न सॉल्व करेंगे। इस प्रश्न में भी हमें दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करना है। तो आप प्रश्न देख रहे हैं, तो क्या है प्रश्न, पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। बिंदुओं शून्य कॉमा शून्य और छत्तीस कॉमा पंद्रह के बीच की दूरी ज्ञात करें। क्लियर? यानी दो बिंदु है और दोनों का निर्देशांक दिया हुआ है। तो मान लीजिए एक बिंदु यहाँ है और एक बिंदु यहाँ है। क्लियर? अब इसका निर्देशांक दिया हुआ है जीरो कॉमा जीरो और इस बिंदु का निर्देशांक है छत्तीस कॉमा पंद्रह। देखिए दोनों बिंदु का निर्देशांक दे दिया है। अब इस दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी हमें ज्ञात करना है, यहां से यहां तक का दूरी ज्ञात करना है। क्लियर? ये हो गया ए और ये हो, मान लेते हैं इसको बी। देखिए एक बात और आपको मैं बता दूं, ये जीरो जीरो मूल बिंदु का निर्देशांक होता है। किसका होता है? मूल बिंदु का। मूल बिंदु का भी अलग सूत्र होता है, उससे भी हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं या फिर हम दूरी के सूत्र से निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे दूरी बराबर। देखिए इसके लिए आपको दूरी का सूत्र याद रखना पड़ेगा। दूरी का सूत्र क्या होता है? X one minus X two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। क्लियर? आप अब आप यहाँ पे बराबर देंगे, फिर ये रूट है तो रूट दे देंगे। अब यहाँ देखिए x one minus x two है, तो यहाँ पर जो पहला बिंदु है यह इसका एक्स वन, एक्स वन हो गया और ये वाई वन हो गया, और इसको कहेंगे एक्स टू और इसको कहेंगे वाई टू। क्लियर हो गया? अब देखिए एक्स वन के स्थान पर जीरो रखना है माइनस फिर एक्स टू के स्थान पर छत्तीस रखेंगे, होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर दिए, प्लस वाई वन कितना है, वाई वन जीरो है तो जीरो माइनस पंद्रह का होल स्क्वायर। क्लियर? कोई दिक्कत है समझने में? नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए जीरो माइनस छत्तीस, जीरो का मतलब है कुछ नहीं, ठीक है, तो जीरो माइनस छत्तीस माइनस छत्तीस नहीं होगा, तो माइनस छत्तीस का स्क्वायर प्लस माइनस पंद्रह का स्क्वायर। अभी रूट है तो रूट लगा देंगे। अब आप देखिए माइनस छत्तीस का जब आप स्क्वायर करेंगे, यानी माइनस छत्तीस गुना माइनस छत्तीस करेंगे तो बारह सौ छियानवे आएगा, बारह सौ छियानवे आएगा। अब आप कहेंगे माइनस कहाँ गया, तो दो बार जब आप गुना करेंगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। फिर पंद्रह को भी वही होगा, पंद्रह गुना पंद्रह दो सौ पच्चीस हो जाएगा अंडर रूट।
जब आप दोनों को जोड़ेंगे तो 1521 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 1521। अब 1521 ये रूट लगा हुआ, रूट लगा हुआ, इसका मतलब इसका वर्गमूल करना है। जब आप इसका वर्गमूल करेंगे तो इसका आंसर आएगा उनचालीस। सॉरी, ये रूट नहीं होगा, ये उनचालीस होगा। ठीक है, तो वर्गमूल करेंगे तो उनचालीस आएगा, यही उनचालीस आपका आंसर होगा, ये रूट नहीं होगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, दूरी निकाल रहे हैं तो इतना इकाई, इकाई या मात्रक कुछ भी लिख सकते हैं, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। क्लियर? तो यही आपका आंसर हो गया। इस प्रकार से आप दूरी निकाल सकते हैं। और इसी तरह का और भी प्रश्न है, आप उसको सॉल्व कीजिए। यदि आपसे सॉल्व नहीं होता तो हमें कमेंट में जरूर बताइए, और हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताइएगा। लेकिन एक बात और आपसे निवेदन है, हमारे इस डिस्क्रिप्शन में, इसके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दूरी का सूत्र, और भी मतलब इस एक्सरसाइज में जितना भी सूत्र का प्रयोग होगा सभी का वीडियो बना हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।